नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका visva academy में। आज का एक नया टॉपिक है प्रदूषण का सेकेंड पार्ट, ध्वनि प्रदूषण। दोस्तों, ध्वनि प्रदूषण किसी वस्तु से उत्पन्न सामान्य कंपन जिसे महसूस किया जा सकता है वह ध्वनि कहलाता है। और शोर, कोई भी ऐसी ध्वनि जो व्यक्ति को अप्रिय लगने लगती है वह शोर कहलाता है। बात करते हैं ध्वनि प्रदूषण की, तो कोई ऐसी ध्वनि जो मनुष्य में तनाव, बेचैनी और कुंठा उत्पन्न कर दे वह ध्वनि प्रदूषण कहलाता है। ध्वनि की चाल सर्वाधिक ठोस में पाई जाती है और सबसे कम गैसों में। ध्वनि की औसत चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। जब किसी वस्तु से उत्पन्न ध्वनि प्रत्यक्ष ढंग से सुनाई पड़ती है तो वह ध्वनि की तीव्रता कहलाती है। इसका मापन डेसिबल में किया जाता है। जब किसी वस्तु से उत्पन्न ध्वनि हमें अन्य माध्यमों या अप्रत्यक्ष ढंग से सुनाई पड़ती है तो ध्वनि की आवृत्ति कहलाती है। इसका मापन हर्ट्ज में किया जाता है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार ध्वनि का मानक किसी भी दशा में दिन के समय ध्वनि की तीव्रता 45 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए। किसी भी दशा में रात्रि के समय ध्वनि की तीव्रता 35 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार ध्वनि का मानक औद्योगिक क्षेत्रों में दिन के समय किसी दशा में 75 डेसिबल से अधिक ध्वनि नहीं होनी चाहिए, जबकि इन्हीं क्षेत्रों में रात्रि के समय 70 डेसिबल से अधिक ध्वनि नहीं होनी चाहिए। व्यापारिक क्षेत्र, व्यापारिक क्षेत्रों में दिन के समय किसी भी दशा में ध्वनि की तीव्रता 65 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए, जबकि इन्हीं क्षेत्रों में रात्रि के समय 55 डेसिबल से अधिक ध्वनि नहीं होनी चाहिए। आवासीय क्षेत्रों में 55 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए और रात्रि के समय 45 डेसिबल से अधिक ध्वनि नहीं होनी चाहिए। और जहां शांत क्षेत्र हैं वहां दिन में ध्वनि की तीव्रता 50 डेसिबल और रात्रि में ध्वनि की तीव्रता 40 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, ध्वनि के अन्य मानक हैं। रेस्टोरेंट में 50 से 55 डेसिबल तक ध्वनि होनी चाहिए। सार्वजनिक कार्यालयों में 45 से 50 डेसिबल तक, निजी कार्यालय पुस्तकालय में 40 से 45 डेसिबल तक, सम्मेलन कक्ष या हॉस्टल में 35 से 40, संगीत कक्ष में 30 से 35 और टेलीविज़न और रेडियो कक्ष में 25 से 30 डेसिबल से अधिक ध्वनि नहीं होनी चाहिए।
दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक है सोनिक बूम। जेट विमान से उत्पन्न सामान्य ध्वनि को सोनिक बूम कहा जाता है। जब जेट विमान से उत्पन्न ध्वनि ध्वनि के औसत चाल के बराबर होती है तो उसे मैक फर्स्ट कहा जाता है। जब जेट विमान से उत्पन्न ध्वनि ध्वनि की औसत चाल से दुगनी होती है तो उसे मैक सेकेंड कहा जाता है। ग्रीन मफलर सड़कों के किनारे, नहरों के किनारे, रेलवे लाइनें के किनारे वृक्षों के कतारबद्ध ढंग से लगाकर ध्वनि को नियंत्रित करना ही ग्रीन मफलर कहलाता है। धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर, subscribe और लाइक ज़रूर करना।